कैसे हो आप लोग? आशा करते हैं आप लोग सही होंगे। काफ़ी लंबे समय बाद वीडियो आ रही है। कोई ऐसा काम रह जाता है जिससे वीडियो डिले हो जाती है, लेकिन मैं प्रॉमिस करता हूँ अभी के बाद से वीडियो डिले नहीं होगी। तो हम लोग मुद्दे की बात करते हैं। एक या दो, एक साल पहले जब मैंने हीट जो प्रोडक्ट था, ये जो प्रोडक्ट है, इस पे मैंने वीडियो बनाया था, Review इसका जेन्युइन दिया था कि इसे परचेज करना चाहिए नहीं। मैंने वीडियो के एंड में ये बता दिया था कि हाँ ये कैसा प्रोडक्ट है और क्या है। आप लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स आया। बहुत लोगों का ये प्रॉब्लम था कि इसे कैसे रिप्लेस करना है, क्या इसका ये अच्छा है या बुरा है। आप लोगों ने इसे यूज़ किया अपने तौर तरीके से और मुझे कमेंट सेक्शन में बताया कि हाँ ये जल्दी ख़राब हो जाता है, इससे अच्छा लोकल है, या काफ़ी सारे मैंने कमेंट्स को देखा। फिर मैंने बहुत दिन से मैं ये डिसाइड कर रहा हूँ कि जो नॉर्मल लेवल के लोग हैं, अगर हल्का सा भी कोई चीज़ ख़राब हो जाता है इस किट में या इसमें, तो इसे फेंक देते हैं और बाज़ार से नया ले आते हैं। देखिए मेरे घर में भी दो तीन ऐसा पड़ा है और ये मैंने कहीं कहीं से जुगाड़ करके लाया है। किन्हीं किन्हीं का जो हमारे रिलेटिव में उनका ख़राब हो जाता है, मैंने इसे जुगाड़ करके लाया है। मैं इस वीडियो में मेरा ये मकसद है कि जो नॉर्मल पीपल है, जिन्हें हल्का सा भी मतलब हल्का नॉलेज है सोल्डरिंग कैसे किया जाता है या कोई भी जो आपका कंपोनेंट है उसका हल्का नॉलेज है, तो इस चीज़ को आप सही कर सकते हैं। हाँ, मैं इस वीडियो में डिस्क्लेमर दे देता हूँ कि हाई वोल्टेज रिस्क है, करंट है, तो इस प्रोसेस को जो मैं बताऊंगा उसे आप बिल्कुल फॉलो करें और जहां आपको अगर संदेह लगे कि ये चीज़ आपसे ना हो पाए, वो चीज़ को वहीं छोड़ दे, क्योंकि ये ज़्यादा महंगा नहीं है, दो अढ़ाई सौ तीन सौ में ये इस कंपनी का तो नहीं बट लोकल मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। मेरे सामने बहुत सारे इसके जो किट पड़े हुए हैं, अगर आप लोग तो मेरे <clears throat> मेरे पास काफ़ी सारे इसके किट्स अवेलेबल हैं, इसके एक एक कंपोनेंट्स अवेलेबल हैं। अगर आप बोलोगे तो मैं सीओडी के माध्यम से आप तक मैं उसे पहुंचाने की पूर्णतः कोशिश करूंगा। तो इस वीडियो में हम लोग डिले ना करते हुए पहले जानते हैं कि इस जो mosquito bat है इसकी कंपोनेंट्स क्या होती है, ये बनता कैसे है और इसकी वर्किंग क्या है, ताकि आपको ईजिली अवेलेबल हो। अगर आपको मिनिमम सोल्डरिंग करने भी आता है तो आप मार्केट से परचेज कर सकते हैं। जो कंपोनेंट अगर नहीं मिल रहा है तो आप मुझसे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे जाके उस कॉन्टैक्ट के बारे में क्वेरी कर सकते हैं, मैं उसे ईजिली आपके यहाँ भिजवा दूंगा, क्योंकि मेरे पास इसके सारे किट्स मेरे पास अवेलेबल है। ये देखिए मेरे पास तीन चार और काफ़ी सारे ऐसे पड़े हुए हैं। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये देख लीजिए, ये इसका किट रहता है, आपको अगर दिख रहा होगा ये इसका किट रहता है। सबसे जो मेन कंपोनेंट्स आता है, सबसे पहले तो जो मेन कंपोनेंट्स आता है वो इसका बैटरी रहता है। ये देखिए बैटरी है, मेरे पास दो चार पीस ऐसे अवेलेबल है, अगर आपको चाहिए तो मुझे आप मैसेज कर देना।
तो पहले जो एक साल पहले जो बनता था वो इस तरह की बैटरी का प्रयोग होता था, जो कि लेड एसिड बैटरी था, क्योंकि इस अगर इसको चार्ज करना है तो इस तरह के सर्किट्स आते थे। ये देखिए, इस तरह के सर्किट्स आते थे। लेकिन जैसे जैसे मैं देख रहा हूँ अभी के दौर में जो ये जो ये ओडोमस का कंपनी का जो आ रहा है, इसमें मोबाइल चार्जिंग पिन फैसिलिटी है। तो जब मोबाइल चार्जिंग पिन फैसिलिटी रहती है तो यहाँ जब ये ये जो हिट वाला था, इसका जब उपयोग हो रहा था तो इसमें ये लेड एसिड बैटरी लग रही थी। जो लेड एसिड बैटरी लग रही थी, इसके चार्ज करने के लिए यहाँ पे चार डायोड डायोड्स लगे हैं, चार, ये जो डायोड्स लगे हैं ये I N चार हज़ार सात है।
ये जो लगे थे।
लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि जो ये अठारह छः सौ पचास लिथियम सेल जिसे कहते हैं, ये मार्केट में ईजिली अवेलेबल हो जाता नहीं है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये ईजिली अवेलेबल हो सकता है, फोर्टी और फोर्टी फाइव रुपीज़ में मिलता है। इसे चार्ज करने के लिए यहाँ पे अलग सर्किट का प्रयोग किया गया। इस सर्किट में आपको दिखेगा कि कोई भी डायोड है, डायोड इसमें नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो मेरे पास दोनों सर्किट्स अवेलेबल हैं, तो मैं इसका वर्किंग समझा देता हूँ। जैसे ये जो पुराने वाले जो सर्किट मेरे पास पड़े हैं, यहाँ पे सबसे पहले आपका जो नॉन पोलराइड कैपेसिटर लगा रहता है, इसको हम लोग नॉन पोलराइड कैपेसिटर कहते हैं, क्योंकि ये किसी डायरेक्शन में, ये फिक्स डायरेक्शन में कंडक्ट नहीं करता, ये किसी डायरेक्शन में कंडक्ट कर लेता है। तो ये इसका जो नंबर होता है टू ट्वेंटी थ्री जे, चार सौ वोल्ट तक आप लगा सकते हैं। वैसे टू ट्वेंटी वोल्ट एसी इसका ये है रेटिंग है, ठीक है। ये सबसे पहला आपका ये कंपोनेंट हो गया। दूसरा में ये हो गया, ये एमओवी है, एमओवी है, ये अलग-अलग नंबर से मिलता है, ठीक है। ये एमओवी है, अलग-अलग नंबर से मिलता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ आठ डायोड लगे हैं, एक दो तीन चार, चार इधर और चार अपर फेज में डायोड लगे हैं। ये सारे I N चार हज़ार सात है। मेरे पास काफ़ी जो डायोड है, इस मेरे पास इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट मैं रखता हूँ काम के लिए, तो मेरे पास काफ़ी डायोड्स अभी अवेलेबल हैं, ठीक है। एमओवीज भी मेरे पास काफ़ी है। ये हो गया। दूसरा ये बैटरी हो गया, ठीक है। बस इसका यही कंपोनेंट। हाँ, और एक और चीज़ मैं बता दूं, यहाँ पे स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगता है, ताकि जो वोल्टेज होती है, जो बैटरी से वोल्टेज आती है, उसको अप करके ये पे ज़्यादा जो आप डीसी सप्लाई देखते हैं, जो डीसी सप्लाई जो करंट यहाँ पे मच्छर को जो शॉक लगता है, ये इसी ट्रांसफार्मर, ये जो ट्रांसफार्मर आप देख रहे हैं, यही ट्रांसफार्मर के कारण ये सारे कंडक्ट होते हैं, ठीक है। ये तो हो गया। हाँ, एक और चीज़ जो मैं देखता हूँ अक्सर ख़राब हो जाते हैं, ये जो ट्रांजिस्टर है, इसे हम लोग D eight eight two transistor के नाम से जानते हैं। तो बाकायदा ये यहाँ पे लगा होता है ट्रांसफार्मर के जस्ट ऊपर वाले डायरेक्शन में ये कंडक्ट होता है, मतलब ये कनेक्ट होता है, इसके सीरीज में ये लगा रहता है, ठीक है। मैक्सिमम केस में, मैं मैक्सिमम केस में बता दूं कि ये जो है ट्रांजिस्टर ही खराब होता है, जिसका मॉडल नंबर है, जिससे आप मार्केट में इजीली अवेलेबल है, डी एट एट टू नाम से अवेलेबल है, या पुराने कोई इमरजेंसी लाइट होंगे उनमें आपको ये मिल जाएगा।
तो ये हो गया, दूसरा नंबर पे हो गया ये आपका 223J नॉन पोलराइड कैपेसिटर, ये भी हो गया। मेरे पास कुछ स्विच भी पड़े हैं। स्विच तो मिनिमम तौर पे नहीं ख़राब होते हैं, बट किंतु अगर ख़राब हो जाए तो ये मेरे पास स्विच भी करे पड़े हुए हैं। ये थ्री वे स्विच इसका नाम है। कुछ एलईडीज़ पड़े हुए हैं, ये एलईडीज़ है जो कि इंडिकेट करते हैं। बस इसका यही मिनिमम सा कंस्ट्रक्शन है, मिनिमम सा ये है। अब मैं बात करता हूँ जो ये टाइप सी या टाइप जो चार्जर है, जो नॉर्मल चार्जर है उससे चार्ज होते हैं, उसकी सर्किट के बारे में बात करता हूँ। ये देखिए हमारे पास अभी एकदम फ्रेश सर्किट पड़ा हुआ है। अब मैं इसकी सर्किट की बात करता हूँ। सबसे पहले तो इसमें ये अठारह छः सौ पचास की बैटरी लगती है, ठीक है। दूसरे में ये same transformer, step up transformer. दूसरे में ये जो ये जो कैपेसिटर है, ये आपके ये पोलराइड कैपेसिटर है, यानी पॉजिटिव निगेटिव इसे देख के लगाना पड़ता है। और मैं इसे बता दूं, ये आपका 63 वोल्ट कैपेसिटर है और 63 वोल्ट और 10 यूएफ मतलब माइक्रोफैराड का यहाँ पे दो कैपेसिटर सीरीज में लगे हुए हैं, ठीक है। एक एलईडी इंडिकेटर है, थ्री वे स्विच है और यहाँ से ये push up push down switch है, ठीक है। और सेम देखिए यहाँ पे ये जो डायोड मैं आपको दिखाया हूँ डी एट एट टू मॉडल, ये पर डायोड लगे हैं। तो सिंपल सा सर्किट है, ये एलईडी है। और ये देखिए, ये जो मैं पहले ही बता दिया हूँ कि 223J का यहाँ पे पोलराइड कैपेसिटर लगा है। तो ये काफ़ी सिंपल सर्किट है। अब मैं बताता हूँ इसमें जनरली ख़राब क्या होता है। सबसे पहले आपको बैटरी को टेस्ट कर लेना है, एक मल्टीमीटर लेना है। इसकी रेंज अगर देखिएगा तो 4.82 वोल्ट दिखाएगा, 20 वोल्ट अगर आप डीसी पे रख के देखते हैं, ठीक है। ये हो गया बैटरी, बैटरी मैं चेक करना बता दिया। दूसरा में अगर ये एम मीटर लगा के आप देखोगे तो ये वन दिखाएगा, इसे हम लोग कंटिन्यूटी मोड पे चेक करते हैं। तीसरा में ये डायोड है, डायोड पे रीडिंग बताना चाहिए 600 या 700 के आसपास ये एम मीटर से आपको रीडिंग बताएगा, ठीक है। ट्रांसफार्मर यहाँ पे तीनों में एक शॉर्ट दिखाएगा, यानी कंटिन्यूटी मोड पे यहाँ बीप देगा, ठीक है। ये स्विच है, ये भी बीप देगा। ये एलईडी है, ये जल्दी खराब नहीं होता। तो ये जो सर्किट है मोबाइल वाला सर्किट, ये जनरली रेयर केस में खराब होता है। अगर खराब भी होता है तो या तो ये खराब होगा, ये ईजिली अवेलेबल है, या तो डायोड खराब होगा। इस सर्किट की बात करते हैं, इसमें मेनली ये आपका पोलराइड कैपेसिटर खराब होगा। दूसरी बात, ये बैटरी अगर लेड एसिड बैटरी है, इसे आप एक बार चेक कर लीजिएगा, इसकी भी वोल्ट वही आती है, फोर पॉइंट समथिंग आएगा, टू थ्री जैसा भी वोल्टेज हो ये आएगा। जनरली इसमें यही खराब होती है, इसके अलावा इसमें कोई चीज़ खराब नहीं होती, ये नेट खराब होता नहीं है और ये एलईडीज खराब होती नहीं है। तो काफ़ी सिंपल तरीके से मैं ये बता दिया कि हाँ इसमें क्या कंपोनेंट है, क्या सर्किट है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट्स हो कमेंट सेक्शन में पूछे। अगर आप चाहते हैं कि इसका मैं प्रैक्टिकल एकदम लाइव आपके सामने करके दिखाऊं तो आप अगर कमेंट करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में रहेगा, क्योंकि ये जो है ये काफ़ी सस्ते अवेलेबल होते हैं, लोग इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने नहीं चाहते, बट किंतु काफ़ी ऐसे लोग होते हैं जो इनसे फेंकना नहीं चाहते, तो मैं इसलिए बता दिया। और कोई भी क्वेरी हो तो मेरे जो व्हाट्सएप नंबर है कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप पूछ सकते हैं।